सलमान थान के रियालिटी शो बिग बॉस 17 में टीवी की टॉप हसीन अंकिता लुखंडे ने धागर एंट्री ली थी शो में अंकिता लुखंडे अपने पती विकी जैन के साथ आई जो खेल में मास्टर माइंड का टैग ले चुके हैं विकी बिग बॉस के घर में हंगामा मचा कर रखते हैं इसी तरह अब अंकिता लुखंडे भी गेम मोड में आ गई हैं अंकिता लुखांडे का बिग बॉस के घर में साथ हफ्तों में ही कई कंटेस्टन से पंगा हो चुका है जिस वज़ा से अंकिता लुखांडे उन कंटेस्टन से बात करना भी पसंद नहीं करती हैं ऐसे में कहा जा सकता है कि अंकिता लुखांडे शो के बाद भी इन इश्वरे शर्मा शुर्वाती दिनों में आच्छी दोस्त की तरह दिखी थी लेकिन शो में दोनों की बीच भहन का लड़ाई हुई है इश्वरे ने अंकिता को चुरेल तक बोल दिया था अब दोनों शो में साथ बैठना भी पसंद नहीं करती इस लिस्ट में अभिशिक सलमान खान के ये सामने कहा था कि उनके और अंकिता की दोस्ती कभी भी नहीं हो सकती मनारा चोपड़ा भी अंकिता लुखंडे के काफी जादा क्लोस थी लेकिन दोनों को कई बार जगड़ा हो चुका है अब बिग बॉस में मनार और अंकिता एक दूसरे की तरब देखती अंकिता लुखंडे की साथ ईशा मालवय का भी काफी जादा चारिश्ता था लेकिन वाश्रूम क्लीनिंग की डूटी को लेकर दोनों की बीच काफी जादा जबदस लड़ाई हुई है अंकिता लुखंडे का जगड़ा नील भट से भी हुआ है दोनों कई बार चिंदा के बारे में काफी कुछ का है इस दुरान जिंगना ने यह भी हिंड दिया कि अंकिता की प्रेगनेंसी का मामला से फूटेश के लिए था वही जब ये बात आंकिता को पता चलेगी तो यकीन वह जिगना वोरा से दूर रहेंगे अंकिता लुखंडे और विकी जैन करिष्टा बिग बॉस उत्रा के घर में बिगडने लगा था दोनों ने दूसरे को काफी कुछ सुनाया जिसके बाद मेकर्स ने कपल की माओ को घर में बुढाया इसके बादी अंकित और बिक्टी के बीच चीजे ठीक होई है बिग बॉस 17 में अंकिता लोखंडे से फान्स को काफी जादा उमेदी थी माना जा रहा था कि वो शो में कंटेशन्स की बैंड बजा देंगी लेकिन फान्स अंकिता की गेम को नहीं समझ पा रहे हैं अंकिता ने अब गेम खेलना शुरू कर दिया है शुरुवाती दिनों में वो अपने पती से लड़ते जगड़ते ही दिखती थी बता आदे कि अंकिता लोखंडे साफ्ती नॉमिनेटेड है हालकि आक्टर्स इतनी जुल्दी शो से बाहर नहीं निकलेंगी वो अभी घर में ही रहने वाली है